हेलो गाइस, ये है वीडियो नंबर थ्री इंडस्ट्रीज चैप्टर का, और इस वीडियो में हम देखेंगे टाइप्स ऑफ इंडस्ट्रीज। ओके, तो industries can be classify on the basis of sources of raw material, management, size and other like location and the nature of product. तो बच्चों, इंडस्ट्रीज जो है बहुत सारे कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। रॉ मटेरियल का बेसिस पर भी इंडस्ट्रीज को डिवाइड किया गया है। उसके बाद मैनेजमेंट ऑनरशिप का बेसिस पर, इंडस्ट्री के साइज के बेसिस पर भी उसको क्लासीफाई किया गया है, या फिर आप कह सकते हो डिवाइड, उसको डिवाइड किया गया है। और उसके बाद लोकेशन और उसके बाद नेचर ऑफ प्रोडक्ट, मतलब किस तरह का प्रोडक्ट बन रहा है उसका ने, नेचर के बेसिस पर भी इंडस्ट्री को क्लासीफाई किया गया है। तो सभी क्लासिफिकेशन को हम एक एक करके देखते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले देखेंगे on the basis of raw material. Okay, so on the basis of consumption of raw material there are two types of industries, heavy industry and light industry. तो बच्चों, कंजम्पशन ऑफ रॉ मटेरियल के बेसिस पर इंडस्ट्री को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, दो कैटेगरी में बांटा गया है। एक है हैवी इंडस्ट्री और दूसरा है लाइट इंडस्ट्रीज। तो heavy industry needs more capital, sophisticated equipment, skilled and unskilled labour, large quantity raw material. Its finish product are also heavy. तो बच्चों, ऐसा इंडस्ट्री जहां ज़्यादा से ज़्यादा रॉ मटेरियल को इस्तेमाल किया जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा पूंजी यानी कि पैसे को या फिर कहो एसेट को लगाया जाता है, बहुत बड़ी बड़ी मशीनों को इस्तेमाल किया जाता है और बहुत सारे लेबर, स्किल्ड और अनस्किल्ड बहुत सारे लेबर को एम्प्लॉय किया जाता है, मतलब उनको काम में लगाया जाता है, ऐसा इंडस्ट्री को हम हैवी इंडस्ट्री कहते हैं। ठीक है, और इस तरह का इंडस्ट्री में जो फिनिश प्रोडक्ट बनता है यानी कि जो सामान बनते हैं वो भी बहुत ही हैवी होते हैं, यानी कि भारी भरकम होते हैं। ठीक है, बहुत ही भारी होते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज, ठीक है, locomotive industries and automobile industries. So ये सारे इंडस्ट्रियाँ जो है हैवी इंडस्ट्रीज है, क्योंकि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा रॉ मटेरियल का यूज़ होता है, ज़्यादा से ज़्यादा पैसों का यूज़ होता है, ज़्यादा से ज़्यादा एसेट का, बहुत ही बड़े बड़े मशीनों का इस्तेमाल होता है और बहुत सारे लेबर का ज़रूरत पड़ता है। इस तरह इंडस्ट्रीज़ को हम हैवी इंडस्ट्री कहते हैं। ठीक है बच्चों, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज आपको पता होगा, जहां पर आयरन और स्टील से जुड़ी हुई चीज़ें बनाई जाती है। और लोकोमोटिव इंडस्ट्रीज ऐसी इंडस्ट्रियाँ होती हैं जहां रेलवे से जुड़ी या फिर कहिए जहाज़ों से जुड़ी हुई चीज़ों को बनाया जाता है। और ऑटोमोबाइल्स इंडस्ट्रीज ये इंडस्ट्री है जहाँ पर गाड़ियाँ या फिर बाइक्स वगैरह के पार्ट्स बनाए जाते हैं, या यूँ कहिए कि पूरी गाड़ियाँ बनाई जाती हैं। और इसी में दूसरा कैटेगरी का है light industries. So light industry needs less capital, less number of worker and its finish product are also light in weight. So बच्चों, लाइट इंडस्ट्री ऐसी इंडस्ट्री होती है जहां पर बहुत कम रॉ मटेरियल का इस्तेमाल किया जाता है, बहुत कम पूंजी का यानी कि बहुत कम पैसों का, बहुत कम एसेट का इस्तेमाल होता है और वर्कर्स भी यानी कि लेबर भी कम ही इस्तेमाल किए जाते हैं। और उसके अलावा इसमें जो प्रोडक्ट बनते हैं, जो चीज़ें बनती है, वो भी हल्के फुल्के होती है। ऐसी इंडस्ट्रिया को हम क्या कहते हैं, लाइट इंडस्ट्री कहते हैं। उदाहरण के तौर पर यानी कि अगर मैं एग्जांपल आपको कहूँ इस तरह के इंडस्ट्री का, तो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट बनाने वाले इंडस्ट्रियाँ जैसे कि सुइंग मशीन्स, जो छोटी-छोटी चीज़ें बनती है, जो हल्की फुल्की चीज़ें बनती है, उन इंडस्ट्रियों को हम, हम कहते हैं लाइट इंडस्ट्री। और इसमें बहुत कम पूंजी यानी कि पैसे खर्च होते हैं, बहुत कम रॉ मटेरियल का इस्तेमाल किया जाता है और बहुत कम वर्कर्स काम करते हैं, ठीक है। और प्रोडक्ट भी क्या कैसे होते हैं, बहुत हल्के होते हैं। अब बच्चों देखते हैं ऐसी इंडस्ट्रियाँ जिनको क्लासीफाई किया गया है on the basis of source of raw material, यानी कि रॉ मटेरियल के सोर्स के बेसिस पर इन इंडस्ट्रियों को क्लासीफाई किया गया है, ठीक है। तो हम देखते हैं एक एक करके। So on the basis of sources of the raw materials, industries can be classified as agro based industries, mineral based industries, animal based industries and forest based industries. Okay, तो बच्चों सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल के बेसिस पर भी इंडस्ट्रिया को क्लासीफाई किया गया है, जैसे कि एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज है, मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री है, एनिमल बेस्ड इंडस्ट्री है और फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रीज हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं एक एक करके। First agro based industries. So agro means here, यहाँ पर agro means here agriculture, right. तो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री मतलब एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई इंडस्ट्रियां, ठीक है। Agro based industries are those which depend on agriculture for the supply of raw material. Example sugar industry, jute, cotton, vegetable oil and food processing industries. तो बच्चों एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री ऐसी इंडस्ट्रियां होती है जो टोटली एग्रीकल्चर पर डिपेंड होती है रॉ मटेरियल के लिए, ठीक है। यानी कि पूरी तरह से एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री एग्रीकल्चर पर डिपेंड रहती है रॉ मटेरियल के लिए, और उसी रॉ मटेरियल को प्रोसेसिंग कर कर उसी को फिनिश प्रोडक्ट में बदलाया जाता है, यानी कि कन्वर्ट किया जाता है। तो इस तरह का एग्जाम्पल, इस तरह का इंडस्ट्री का एग्जाम्पल है शुगर इंडस्ट्रीज, जैसे कि शुगर बनाया जाता है यानी कि चीनी बनाया जाता है। चीनी किससे बनती है? चीनी बनती है आपका शुगर केन से, ठीक है। तो शुगर केन कहाँ से मिलती है हमें? एग्रीकल्चर से, यानी कि खेती से मिलती है। उसी तरह से जूट हमें जूट प्लांट से मिलती है, वो भी खेती से ही मिलती है। कॉटन हमें कॉटन प्लांट से मिलती है। वेजिटेबल इंडस्ट्रीज, सब्जियां हमें एग्रीकल्चर से मिलती है, खेती से मिलती है। और बहुत सारे फूड से जुड़ी हुई इंडस्ट्रियाँ सारे के सारे इस कैटेगरी में आते हैं, यानी कि एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज में आते हैं। क्यों? क्योंकि रॉ मटेरियल के लिए टोटली वे डिपेंड है किस पर? एग्रीकल्चर पर। उसके बाद बच्चों दूसरा है mineral based industries. So mineral based industries which receive the raw material From minerals. So mineral based इंडस्ट्रियाँ ऐसी इंडस्ट्रियाँ हैं जिन्हें रॉ मटेरियल कहाँ से मिलती है? मिनरल से मिलती है, यानी कि मिनरल्स को ही कन्वर्ट करके यानी कि प्रोसेसिंग करके गुड्स में बदलती है, यानी कि एक फिनिश प्रोडक्ट में बदलती है। इस तरह की इंडस्ट्री को हम मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रियाँ कहते हैं। जैसे कि हो गया आपका आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज, जहाँ पर आयरन और मिनरल का इस्तेमाल किया जाता है। एल्यूमिनियम इंडस्ट्रीज, जहाँ पर एल्यूमिनियम का ओर को इस्तेमाल करके एल्यूमिनियम बनाया जाता है या फिर उससे जुड़ी हुई यानी कि एल्यूमिनियम की चीज़ें बनाई जाती है, ठीक है। उसके बाद आपके पास है cement industries, ship building industries. तो ये सारे इंडस्ट्रियाँ मिनरल्स पर डिपेंड है, यानी कि मिनरल्स को ही रॉ मटेरियल के तौर पर यूज़ करते हैं और उससे फिनिश प्रोडक्ट बनाते हैं, इसीलिए इन इंडस्ट्री को मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रियाँ कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट है हमारा animal based industries. So animal based industries depend on animals for their supply of raw material. So बच्चों, एनिमल बेस्ड इंडस्ट्रियाँ ऐसी इंडस्ट्रियाँ होती है जहाँ पर यानी कि यानी कि उस इंडस्ट्री पर रॉ मटेरियल एनिमल्स से मिलती है, यानी कि जानवरों से मिलती है। और जैसे कि उदाहरण पे मैं कहूँ तो वुलन इंडस्ट्री, जहाँ पर वूल को प्रोसेसिंग किया जाता है, सिल्क के इंडस्ट्री, डेयरी के इंडस्ट्री यानी कि दूध की इंडस्ट्रियाँ, पोल्ट्री जहाँ पर मुर्गियों का पालन होता है, hides and skin and leather industries यानी कि ऐसी इंडस्ट्रियाँ जहाँ पर जानवरों का चमड़ा निकाला जाता है और उन चमड़ों से को प्रोसेसिंग करके यानी कि उसको मॉडिफाई करके उसे लेदर में कन्वर्ट किया। सो, बच्चों अब है forest based industries. So forest based industries which receive their raw material from the forest product. Examples paper, cardboard, tanning of leather, lac and timber industries. So ऐसी इंडस्ट्रियाँ जो रॉ मटेरियल के लिए पूरी की तरह पूरी फॉरेस्ट पर डिपेंड है, यानी कि जंगल पर डिपेंड है, उस तरह की इंडस्ट्रिया को हम फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रिया कहते हैं। जैसे कि पेपर इंडस्ट्रिया, पेपर बनाने के लिए हमें क्या चाहिए? बम्बू चाहिए, हमें चाहिए प्लांट्स यानी कि पेड़ चाहिए, तो वो कहाँ से मिलती है? जंगल से मिलती है। उसके बाद कार्डबोर्ड बनाने के लिए भी हमें जंगलों से ही मिलती है। उसके बाद tanning of leather, then lac industries, timber industries, ये सारे के सारे इंडस्ट्रियाँ पूरी तरह से डिपेंड है किस पर? फॉरेस्ट पर, जंगल पर, इसीलिए इसे हम फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रियाँ कहते हैं। बच्चों इसके अलावा कुछ कुछ फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज भी जंगल पर यानी कि फॉरेस्ट पर डिपेंड है, क्योंकि उनको इन्हीं जंगलों से यानी कि जंगलों से ही मेडिसिनल प्लांट्स मिलते हैं और उसी से वो क्या बनाते हैं? दवाइयाँ बनाते हैं यानी कि ड्रग्स बनाते हैं। सो यहाँ पर लिखा है some of the pharmaceutical industries also depend on forest product and medical plants, sorry and and medicinal plants for the manufacture of drugs. Okay, अब बच्चों देखते हैं इंडस्ट्री का classification on the basis of the management यानी कि ऑनरशिप। ठीक है, तो सबसे पहले आता है आपका private sector. Private sector industries are managed and owned by the individual industrialist और firms manufacturing, engineer and electronic goods. Okay, और in other word we can say private sector industries are owned and operated by private individuals और a group of individuals. For example Tata, Reliance etcetera. तो बच्चों एक प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्रीज ऐसी इंडस्ट्री होती है जिसका मालिक कोई एक प्राइवेट इंडिविजुअल होगा या फिर ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल होगा और उसका, उसको वही लोग या फिर वही उसको मैनेज करेंगे या फिर उसे वही ऑपरेट करेंगे। इस तरह के इंडस्ट्रीज को हम प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्रीज कहते हैं। फॉर एग्जांपल मान लो कि अगर मैंने एक, एक पेंसिल का इंडस्ट्री स्टार्ट कर दिया तो ये जो इंडस्ट्री होगा ये एक प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्री होगा। या फिर मैं और आप मिलकर एक इंडस्ट्री, अ, खोलेंगे और, अ, किसी एक चीज़ का प्रोडक्शन का एक इंडस्ट्री बनाएंगे या फिर एक इंडस्ट्री स्टार्ट करेंगे, तो वो इंडस्ट्री जो है वो होगा प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्री। और ये जो प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्रीज होते हैं ये सारे इंडस्ट्रियाँ केवल प्रॉफिट कमाने के लिए यानी कि धन कमाने के लिए, पैसे कमाने के लिए यानी कि बिजनेस करने के लिए ही बसाई जाती है। और यहाँ पर दूसरा नंबर बी पर है public sector industries. So public sector industries are owned and controlled by the state और central government. This industries comprise public utility like railway, transport services, post and telegraph, refineries, irrigation projects and defence establishments. तो बच्चों ऐसी इंडस्ट्रियां जिनका मालिक और उसको कंट्रोल भी गवर्नमेंट करते हैं। कौन सा गवर्नमेंट? स्टेट गवर्नमेंट हो या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट। इस तरह की इंडस्ट्रियां का हम लोग पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज कहते हैं। यानी कि ऐसा इंडस्ट्री जिसका मालिक भी गवर्नमेंट हो और जिसको चलाते भी गवर्नमेंट हो, उसे हम पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज कहते हैं। और इन इंडस्ट्रियों में सबसे बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रियां जुड़ी हुई है, जैसे कि, अ, जैसे कि रेलवे इंडस्ट्रियाँ हो, ट्रांसपोर्ट सर्विसेज हो, पोस्ट एंड टेलीग्राफ के इंडस्ट्रियाँ हो, या फिर रिफाइनरीज हो, और इरिगेशन प्रोजेक्ट हो, डैम्स वगैरह हो, या फिर डिफेंस से जुड़ी हुई यानी कि फौज से जुड़ी हुई कुछ भी इस्टेब्लिशमेंट हो, ये सारे के सारे आते हैं पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज। और बच्चों इन इंडस्ट्रियों का मकसद होता है कि जो भी पब्लिक है यानी कि जो भी देश के जनता है, देश की जनता है, उन लोगों को कम से कम, अ, अमाउंट में सर्विस प्रोवाइड करना, ठीक है। So examples are companies like Bharat Heavy Electronic Limited, Hindustan Aeronautics Limited and Electronic Corporation of India. So इस तरह के पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज का उदाहरण यहाँ पर दिया गया है, एग्जांपल्स दिया गया है, अ, जैसे कि भारत हेवी इलेक्ट्रो-, इलेक्ट्रिकल लिमिटेड हो गया, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स हो गया, अ, और इलेक्ट्रॉनिक कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया हो गया। ये सारे के सारे आते हैं पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज पे। अब चलते हैं सी पर, पॉइंट सी पर, यानी कि joint sector industries. So joint sector industries are jointly managed by private firms and the state और सेंट्रल गवर्नमेंट। तो बच्चों ऐसा इंडस्ट्रीज जिनको गवर्नमेंट और प्राइवेट इंडिविजुअल यानी कि प्राइवेट सेक्टर दोनों मिलकर चलाती हो, इस तरह का इंडस्ट्रीज को, इस तरह का फार्म को, इंडस्ट्रीज को हम क्या कहते हैं, जॉइंट सेक्टर इंडस्ट्रीज कहते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर है आपका ऑयल इंडिया लिमिटेड। सो जो ऑयल इंडिया लिमिटेड है वो एक जॉइंट सेक्टर इंडस्ट्रीज है, यानी कि इसमें प्राइवेट सेक्टर भी इन्वॉल्व है और आपका गवर्नमेंट भी इन्वॉल्व है, तो दोनों मिलकर ये कंपनी को यानी कि ये इंडस्ट्रीज को चलाती। तो बच्चों ऐसा ही एक इंडस्ट्री है जो कि कोऑपरेटिव सेक्टर इंडस्ट्रीज कहा जाता है। Cooperative sector industries are owned and manage on the cooperative basis by those who are producer of raw material. So एक और तरह का इंडस्ट्री है कोऑपरेटिव सेक्टर इंडस्ट्री। ये इंडस्ट्रियाँ जो प्रोड्यूसर होते हैं रॉ मटेरियल के, वही सारे लोग यानी कि वही सारे इंडिविजुअल मिलकर एक तरह का, आ, इंडस्ट्री चलाते हैं, उसे हम कोऑपरेटिव, आ, सेक्टर इंडस्ट्रीज कहते हैं। सो, दूसरी भाषा में अगर हम कहें तो cooperative industries are those industries which are owned and operated by the producer और supplier of the raw materials, worker और बोथ। और इसका एग्जाम्पल अगर मैं दूं आपको तो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है अमूल। अमूल, ठीक है, अगर आपको अमूल का फुल फॉर्म पता नहीं है तो मैं आपको बता दूं, Amul Anand milk union limited. Amul एक ऐसा, उम, इंडस्ट्री है, अ, यानी कि ये एक कोऑपरेटिव सेक्टर इंडस्ट्री है। Now students let us see the classification of the industry on the basis of size. तो बच्चों अब हम देखते हैं कि इंडस्ट्री को, अ, साइज के हिसाब पर किस तरह से क्लासीफाई किया गया है। तो यहाँ पर साइज का हिसाब से इंडस्ट्री को चार कैटेगरी में, अ, क्लासीफाई किया गया है। एक है Large Scale Industries, दूसरा है मीडियम स्केल इंडस्ट्रीज, तीसरा है Small scale Industries और चौथा है cottage. So first let us see Large Scale Industries. So large scale industries which employ large number of workers in each unit and produce one large scale with huge investment on the raw material and machineries. तो बच्चों Large Scale Industries ऐसी इंडस्ट्रियां हैं जहां पर सभी चीज़ों को लार्ज स्केल में यानी कि ह्यूज स्केल पर इस्तेमाल किया जाता है। सो Large Scale Industries में बहुत सारे वर्कर्स, बहुत सारे वर्कर्स को इस्तेमाल किया जाता है, हाईली स्किल्ड लेबर को इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि उन लोगों को काम में लगाया जाता है। उसके बाद बहुत सारे इन्वेस्टमेंट किए जाते हैं, यानी कि बहुत सारे पूंजी, बहुत सारे पैसे, बहुत बड़े-बड़े मशीन और एक समय में बहुत सारे, आ, अमाउंट का प्रोडक्शन किया जाता है, यानी कि बहुत ह्यूज अमाउंट में प्रोडक्ट को क्या किया जाता है, प्रोडक्शन किया जाता है, यानी कि एक समय में बहुत सारे सामानों को बनाया जाता है। इस तरह का इंडस्ट्री को Large Scale Industries कहते हैं। और बच्चों ये इंडस्ट्रियाँ जो है प्रॉफिट भी बहुत ही लार्ज अमाउंट में कमाते हैं, यानी कि बहुत सारे प्रॉफिट इंडस्ट्रियाँ कमाते हैं।
और अब नेक्स्ट है medium scale industries. So medium scale industries employ neither too large nor too small numbers of worker. Example cycle, radio and paper mills. तो बच्चों मीडियम स्केल इंडस्ट्री ऐसी इंडस्ट्री होते हैं, अ, जहाँ ना ही ज़्यादा, अ, लोगों को काम में लगाया जाता है या फिर ना ही कम, मतलब उतना सारा वर्कर्स भी इस्तेमाल नहीं करते हैं और उतना कम वर्कर भी यूज़ नहीं करते, यानी कि वर्कर का जो नंबर होगा वो उतना ज़्यादा भी नहीं होगा और उतना कम भी नहीं होगा। और, अ, जो एसेट है यानी कि जो कैपिटल्स है यानी कि जो पैसे है, पूंजी है, वो उतना ज़्यादा भी इस्तेमाल नहीं करते और उतना कम भी इस्तेमाल नहीं करते। और इस तरह के मीडियम स्केल, अ, इंडस्ट्रीज़ का एग्जाम्पल है आपका साइकिल बनाने वाली इंडस्ट्री या रेडियो बनाने वाली इंडस्ट्री या पेपर मिल्स, ये सारे के सारे एग्जाम्पल्स है मीडियम स्केल इंडस्ट्रीज़ के। उसके बाद है small scale industries. So small scale industries are small industries run by individual in which a few workers are employed and goods produce are mostly for the daily consumption. So बच्चों स्मॉल स्केल इंडस्ट्रियाँ ऐसी इंडस्ट्रियाँ हैं जिसमें दो चार लोग, कुछ लोग, दो, चार पाँच दस लोग काम करते हैं और ये क्या करते हैं, गुड्स बनाते हैं यानी कि कुछ सामान बनाते हैं और ये सामान जो है अपने कंजम्पशन के लिए वो करते हैं, मतलब अपने कंजम्पशन के लिए, ना कि उसको बेचकर पैसा कमाने के लिए। तो इस तरह का इंडस्ट्रीज़ को हम कहते हैं स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़। ठीक है, एग्जाम्पल का तौर पर राइस मिल, धान को कूटने वाली mill, right, rice mill, flour mill, आटा को बनाने वाली यानी आटा बनाने वाले मिल, बेकरीज हो गए, ये सारे के सारे इंडस्ट्रियाँ आती है स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज। तो बच्चों स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज यानी कि स्मॉल स्केल, सभी चीज़ स्मॉल स्केल पर यूज़ किया जाता है। कुछ वर्कर्स होंगे, चार पाँच दस वर्कर्स होंगे, कम पूंजी लगेगा, कम कैपिटल लगेगा, कम पैसा लगेगा, ठीक है, और सामान भी क्या होगा, कम बनेगा और उसका कंजम्पशन भी खुद करेंगे। तो ऐसी इंडस्ट्रियाँ जहाँ पर वर्कर्स भी कम होते हैं, जिसमें कैपिटल्स भी कम लगते हैं और प्रोडक्शन भी कम होता है, और वो प्रोडक्शन को वो बेचते नहीं है, वो अपने कंजम्पशन के लिए वो बनाते हैं। इस तरह के इंडस्ट्रीज़ को हम स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ कहते हैं। अब आता है लास्ट इंडस्ट्रीज़ जो कि आप, आपका बुक में दिया गया है, वो है cottage industries. So cottage industries are family enterprises. These are limited mechanical power, less capital and local raw material. These produce simple but often artistic product for the local market. Examples: khadi, coir making, handcraft, handicraft, etc. Okay. So बच्चों Cottage Industries ऐसी इंडस्ट्री है जो लोग अपने अपने घर में बनाते हैं, जैसे कि, अ, कोई कपड़ा बुनने का काम हो, खादी बनाने वाला काम हो, कोयर मेकिंग। कोयर मेकिंग मतलब बच्चों, अ, मैं आपको बता दूं, कोयर मेकिंग मतलब जो कोकोनट का छिलका होता है उससे रस्सी बनाना, उससे मैट बनाना, उससे कुछ भी चीज़ें को बनाना, उसे हम कोयर मेकिंग कहते हैं। उसके बाद हैंडीक्राफ्ट यानी कि मूढ़ा बनाना, चेयर वगैरह जो भी बनाते हैं, जो कि लोकल रॉ मटेरियल, जो लोकल रॉ मटेरियल होता है मतलब आसपास में पाया जाने वाला रॉ मटेरियल से कुछ कुछ चीज़ें बनाते हैं, इस इंडस्ट्री को हम Cottage industries कहते हैं। यानी कि घर पर ही बनती है ये सारी चीज़ें, अपने अपने घर पर बनाती है। तो बच्चों Cottage industries जो है अपने अपने घरों पर लोग अपने अपने घरों पर कुछ कुछ सामान बनाते हैं, कुछ कुछ चीज़ें बनाते हैं। और अमूमन लोग छोटे मोटे इक्विपमेंट का इस्तेमाल करते हैं, ना कि बड़ा बड़ा मशीन का कोई इस्तेमाल नहीं होता है इसमें, हाथों से बनाते हैं या फिर छोटे मोटे इक्विपमेंट का इस्तेमाल कर कर लोग बनाते हैं। और जो रॉ मटेरियल जो है वो लोकली अवेलेबल होने वाला, यानी कि उनके घरों के आसपास बनने वा, मिलने वाली रॉ मटेरियल का इस्तेमाल करके वो बनाते हैं और अपने जो लोकल मार्केट है वहाँ पर ले जाकर कभी-कभी लोग उन चीज़ों को सेल भी करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, एग्जाम्पल है खादी यानी कि कपड़ों का बुनना, कोयर बनाना यानी कि रस्सी वस्सी वगैरह बनाना, किससे, नारियल के छिलके से। उसके बाद कुछ कुछ हैंडीक्राफ्ट्स बनाना। So students, here we have finished our topic number 5, that is types of industries, and in our next video we will be learning topic number 5, important industries and their distribution in the world. So students, I hope you have enjoyed this, uh, video and you learned many things from this, uh, video. So if you like this video, then give a thumbs up. It means, uh, give a like and subscribe to my channel for more videos. Okay.